हाल ही में देखिए, भारत से लंदन उड़े एक विमान में एक यात्री ने एक क्रू की पिटाई कर दी, जिसके चलते आनन फानन उसे वापस दिल्ली हवाई अड्डे पर लाया गया। इस विमान में 200 से अधिक पैसेंजर सवार थे। फ्लाइट में बदसलूकी का यह पहला मामला है नहीं। इससे पहले भी कई यात्रियों के अपने सहयात्रियों या क्रू मेंबर्स के साथ बदसलूकी या मारपीट के मामले सामने आ चुके हैं, जो कि खूब वायरल भी हुए। ऐसे यात्रियों को एयरलाइन नो फ्लाई लिस्ट में अक्सर डाल देती है। ऐसे में क्या सहयात्रियों या क्रू मेंबर्स के साथ बदसलूकी करने वाले पैसेंजर्स को सिर्फ नो फ्लाइट सिस्टम में डालने का ही प्रावधान है या उनके खिलाफ कोई और कार्रवाई भी की जा सकती है? सवाल ये भी कि क्या मुंह जुबानी बदसलूकी, हाथापाई या मारपीट के लिए अलग-अलग सजा का कोई प्रावधान है? सवाल ये भी कि ऐसे मामलों की जांच करता कौन है? नो फ्लाई लिस्ट बनाई कैसे जाती है? सबसे बड़ी बात कि ऐसे मामलों में लगातार बढ़ोतरी हो ही क्यों रही है? उड़ते जहाज के अंदर इस तरह की हरकतें न केवल सैकड़ों यात्रियों की जान जोखिम में डालती हैं, बल्कि विमान की सुरक्षा पर भी कई अहम सवाल उठाती हैं। ऐसी उत्पत्तियों पर नकेल कसने के लिए सरकार और विमान कंपनियों ने उपाय तो किए, लेकिन बार-बार होती घटनाएं कुछ इशारा तो करती हैं, कुछ घटनाएं बताने की कोशिश तो करती हैं और ये बताने की कोशिश करती हैं कि ये जो उपाय हैं ये प्रभावी नहीं है, ये उपाय प्रभावी साबित नहीं हो रहे हैं। डीजीसीए यानी कि नागर विमानन मंत्रालय ने इस घटना का जो ब्यौरा जारी किया, जिसकी शुरुआत में ही हमने इसका जिक्र किया, वो भी कमोबेश यही कहता है कि जो कुछ भी प्रावधान आपके हैं उनमें कुछ सख्ती लाने की तो जरूरत है। अगर आप देखें कि पिछले साल के अंत में और इस साल के शुरुआती महीनों में बुरा बर्ताव करने वाले तीन यात्रियों को नो फ्लाइट लिस्ट में डाला गया। 2022 में तिरसठ यात्रियों को इस लिस्ट में डाला गया। 2017 के बाद से अब तक 143 यात्रियों को नो फ्लाई लिस्ट में डाला गया। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के मुताबिक 2021 में कोविड नियम तोड़ने के 5672 मामले दुनिया भर में दर्ज किए गए। 2022 में इसी के 4242 मामले रिकॉर्ड हुए और इसी सीरीज में महाराष्ट्र से एक सांसद का नाम भी जुड़ा। उन पर आरोप था कि उन्होंने बिजनेस क्लास में सीट नहीं मिलने पर एयर इंडिया के कर्मचारी की चप्पल से पिटाई कर डाली। उनके पास बिजनेस क्लास का टिकट था, लेकिन उस विमान में सिर्फ इकोनॉमी क्लास की सीटें ही थी।
वैसे मुंबई के जूलर ब्रिज किशोर सल्ला नवंबर 2017 में पहले ऐसे यात्री घोषित हुए थे जिनका नाम नो फ्लाई लिस्ट में डाला गया। जेट एयरवेज ने पांच साल के लिए उनके विमान यात्रा करने पर बैन लगा दिया। आरोप था कि उन्होंने कार्गो में बम रखे जाने की झूठी सूचना टॉयलेट में नोट लिखकर छोड़ दी थी। विमानों में लगातार बढ़ती ऐसी ही अनुशासनहीनता के मद्देनजर सरकार ने 2017 में कुछ नियम कानून बनाए थे। मूल रूप से ये प्रतिबंधों की शक्ल में ही है जो यात्रियों की बर्ताव की प्रकृति के अनुसार तीन लेवल पर काम करते हैं। वो तीन लेवल क्या हैं? पहले स्तर में बोलचाल के जरिए किया गया उत्पीड़न, इसमें एयरलाइंस तीन महीने तक यात्रा करने पर बैन लगा सकती है। दूसरा लेवल दूसरे स्तर पर है शारीरिक उत्पीड़न और इसमें छह महीने तक यात्रा पर प्रतिबंध लग सकता है। जीवन को खतरे में डालने के मामलों में दो साल से आजीवन यात्रा पर प्रतिबंध लगाने की भी व्यवस्था है। दरअसल यात्री को नो फ्लाई लिस्ट में डालने की बात तो तभी आती है ना जब वरिष्ठ पायलट उसके खिलाफ शिकायत दर्ज कराते हैं और इस पर एयरलाइंस की आंतरिक कमेटी मामले की जांच करके 30 दिनों में प्रतिबंध की समय सीमा भी तय करती है। प्रतिबंधित यात्री कमेटी की सिफारिश के विरुद्ध 60 दिनों में उस मंत्रालय के पैनल के समक्ष पुनः विचार याचिका दाखिल कर सकते हैं, यानी कि उसका फिर से रिवैल्यूएशन होता है, उसको रीएनालिसिस किया जाता है। और अगर पैनल आंतरिक कमेटी की सिफारिश को ही मंजूरी देता है तब यात्री के पास हाई कोर्ट से राहत पाने का विकल्प ही बचता है। लेकिन इसकी खामी यह है कि बाकी एयरलाइंस यात्री पर लगे प्रतिबंध को मानने के लिए बाध्य नहीं है। यही तो प्रॉब्लम है। विमान में उत्पात की घटनाएं भारत में ही नहीं बल्कि लगातार विदेशों में भी हो रही है और ये अब बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं। वजह यही है कि इन घटनाओं को रोकने के नियम जो हैं बनाए तो गए, बदले भी गए, लेकिन नियमों में ढील हमेशा देखी गई है। ये घटनाएं कहीं ना कहीं सरकार को अलर्ट रहने की ओर इशारा तो करती हैं, सरकार को सतर्क तो कर रही हैं, लेकिन मगर इनसे विमान यात्रियों की सुरक्षा संबंधी चिंता शांत करने में खास मदद आज भी नहीं मिल रही है। जरूरत है कि सरकार 2017 में बनाए गए इन्हीं नियमों की एक बार फिर से समीक्षा करे, आकलन करे और ये देखे कि उत्पातियों का यानी कि बिगड़ैल यात्रियों का क्या इंतजाम किया जा सकता है। ये वो कोट्स जिनको आज Decode The Quotes में जगह दी गई है और इन्हीं तीन कोट्स पर यदि आप किसी तरीके की कोई टीका टिप्पणी करना चाहते हैं, कोई फीडबैक देना चाहते हैं या Jus Hindi के इस प्रोग्राम के साथ साथ तमाम और दूसरे प्रोग्राम को लेकर सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें लिख सकते हैं, हमें मेल कर सकते हैं। और मेल करने के लिए आप Geet at Jus Broadcasting dot com या info at Jus Broadcasting dot com पर हमें फीडबैक दे सकते हैं। आपकी फीडबैक का हमें इंतजार रहेगा। इसी के साथ फिलहाल इजाजत दीजिएगा। नमस्कार।